बॉलिवुड एक्टर सुनिल सेटी ने हाली में कन्फर्म किया है कि आथिया और केल डाहुल जल्द शादी के बंधन में बंधने वाले हैं दरसल सुनिल की क्राइम ठ्रिलर सिरीज धारावी बैंक के लॉंच इवेंट में उनसे बीटी की शादी के बारे में पूछा गया जिसके जवाब में उन्होंने कुछ ऐसा कहा जिससे कन्फर्म हो गया कि दोनों जल्द शादी करने वाले हैं बादचीत के दोरान उनसे पूछा गया कि केल राहूल और आथिया की शादी कब होगी तो इसके जवाब में उन्होंने कहा कि जल्द होगी अब सुनिल के इस जवाब से लग रहा है कि दोनों जल्द शादी करने वाले हैं ऐसा पहली बार नहीं है जब सुनिल ने आथिया और केल राहूल के रिष्टे पर बात की है इससे पहले भी एक इंटर्विव में बादचीत के दोरान उन्होंने कहा था आथिया मेरी बेटी है और वो एक नएक दिन शादी जरूर करेगी ये उनकी पसंद है जहां तक केल राहूल की बात है तो मैं उस लड़गे को पसंद करता हूँ ये उन्हें तैक करना है कि वे क्या करना चाहते हैं क्योंकि समय बदल गया है मेरी बेटी और बेटा दोनों ही अब जिम्मदार हो गया है मैं चाहता हूँ कि डिसिजन वो ले मेरा आशिरवाद हमेशा उनके साथ है यहां आपको बता दे कि केल डाहूल और आथिया करीब तीन साल से एक दूसरे को डेट कर रहे हैं दोनों को अक्सर एक दूसरे के साथ वेकेशन पर जाते दिखा जाता है काफी समय तक दोनों ने अपने रिष्टे को सिक्रेट रखा था हलाकि आथिया अक्सर केल डाहूल के साथ उनके इंटरनेशनल क्रिकेट मैचों में उनके साथ स्पोर्ट की जाती रही है आथिया ने 2015 में सूरज पंचोली के साथ फिल्म हीरो में काम कर बॉलिवुड में अपने करियर की शुरुआत की उसके बाद उन्होंने मुबारका और मोति चूर चक्राचूर जैसी फिल्मों में भी काम किया है ऐसे ही खबरों के लिए जनता की आबास को जरू सब्सक्राइब करें और हाँ लाइक शेयर और कमेंट करना बिल्कुल ना भूले